जब इंसान इश्वर की शरण में आता है तो उसका पूरा ध्यान इश्वर में ही रहना चाहिए किन्तो इसके लिए एकागरता की आवशक्ता होती है पूजा उपासना ध्यान यह सब आत्मा को परमात्मा से जोड़ने के ही तो साधन है पूजा तो आप भी करते होंगे लेकिन क्या आप जानते हैं कि आखर क्यों जलाते हैं पूजा में धूप क्यों अलग-अलग तेलों से दीपक जलाया जाता है भागवान को क्यों अर्पित करते हैं प्रसाद आज मैं धायर्म आपको यही तो बताने वाला हूं गौर से देखिए भीनी भीनी सुगंद से भरा पवित्र वातावर हलकी हलकी रोशनी विखेरते दीपा धीमे धीमे सुलकती धूट अगरबत्तियां तरहा तरहा के पकवानू का प्रसाद ये सब एश्वर की उपासना के महत पूरंग हैं इसलिए तो मंदिर में कुछ देर बैटने भर से अपार मानसिक सुख मिलता है मन शांत सा हो जाता है लेकिन क्या आपने कभी सोचा है कि इश्वर के हर रूप की उपासना में इन पूजन सामगरियों का प्रयोग क्यों होता है जोतिश के जानकारों की माने तो उपासना में प्रयोग होने वाली हर सामगरी का विशेश धार्मिक महत्व है तो आईए सबसे पहले हम आपको बताते हैं कि पूजन में धूप या गरबत्ती क्यों है महतवपून व्यक्ति के मन को एकागर करने के लिए सुगंध का प्रयोग करते हैं तनाव घटाने के लिए भी सुगंध का प्रयोग किया जाता है सुगन्द से व्यक्ति अपने मन की तमाम चिंताओं को तुरंत दूर कर सकता है इसलिए पूजा के दोरान धूप बत्ती या अगरबत्ती का प्रयोग किया जाता है अगरबत्ती की तुलना में धूप बत्ती का प्रयोग ज्यादा अच्छा मानते हैं धूप बत्ती या तो पूजा के पहले जलाएं या पूजा के बाद आम तोर पर पूजा के लिए चंदन की धूप बत्ती का प्रयोग करना उत्तम होता है पूजा के दोरान दीपक तो आप भी जलाते ही होंगे लेकिन क्या आप जानते हैं कि उपासना में दीपक जलाने की परंपरा का कारण क्या है आखिर अलग-अलग उपासना में अलग-अलग तरह के दीपक क्यों जलाए जाते हैं आईए हम आपको बताते हैं हम इश्वर को प्रकाश के रूप में मानते हैं इसलिए दीपक जलाकर उसकी ज्योती के रूप में इश्वर को स्थापित करते हैं दीपक से एकागरता और उर्जा दोनों प्राफ्थ होती है इश्वर की उपासना में फूल अर्पित करने की परंपरादू सदियों से चलिया रही है कहते हैं कि फूलों की सुगंध से देवतात्रिप्त होते हैं लेकिन क्या सचमुछ फूल अर्पित करने से देवतात्रिप्त होते हैं आज मैं धर आपको पूजा में प्रयोग होने वाले फूलों से जुड़ी कुछ अद्बुत बातें बताऊंगा लेकिन आपकी राशियों का हाल बताने के बाद देखिए मेश, रोजगार में आपको काफी मेहनत करनी पड़ सकती है आपके दायत्व बढ़ सकते हैं पुराना रुका हुआ धन प्राप्त होगा शुभरंग, सफेद, भाग्य प्रतिशत 79 ब्रिश, धनलाब की स्थिती बन रही है सेहत में सुधार होगा कोई रुका हुआ काम अब पूरा होगा शुभरंग, धानी, भाग्य 87 प्रतिशत मिथुन, आज का दिन आलस्य से भरा रहीगा अपनी आर्थिक स्थिती पर ध्यानने महत्वपूर्ण काम ना टालें तो बेहतर है शुभरंग, आस्मानी, भाग्य प्रतिशत 61 कर्क, कारे में तनाव कुछ बढ़ सकता है किसी मित्र की सलहा आपके लिए लाबकारी होगी शुभरंग, सुनहरा भाग्य प्रतिशत 69 सेंग, रुका हुआ काम बनेगा आफिस में आपको खुँप्रशंसा मिलेगी पारिवारिक मतभेत दूर होंगे शुभरंग, आस्मानी भाग्य प्रतिशत 78 कन्या, आज के दिन जिम्मिदारियां बढ़ सकती है रोजगार के लिए आपको काफी मेहनत करनी होगी फसा हुआ धन मिल सकता है शुभरंग, धानी भाग्य प्रतिशत 65 तुला, मान सम्मान और यश की प्राप्ति होगी पूजा पाठ और अध्यात्म में आपका मन लगेगा आकस्मिक धनलाब का योग है शुभरंग, नीला भाग्य प्रतिशत 75 फ्रिश्टिक कोई बड़ी सफलता आपको मिल सकती है संबंधों की समस्या दूर होगी स्थान परिवर्तन का योग है शुभरंग, क्रीम भाग्य प्रतिशत 84 धन, बड़बोले पन से आपको अपना बचाव करना चाहिए वाहंदुर घटना का योग है धन की बरबादी से बचे शुभरंग, लाल भाग्य प्रतिशत 69 मकर, दिन भर दोड़ भाग आपको करनी पड़ सकती है नौक्री में परिवर्तन होगा शाम तक आर्थिक लाब हो सकता है शुभरंग, काला भाग्य प्रतिशत 64 कुम्ब, अचानक कोई बड़ा अफसर आपको मिलेगा खूब माहन सम्मान मिलेगा धन के खर्चों पर ध्यान दीजेगा शुभरंग, फिरोजी भाग्य प्रतिशत 89 मीन आपके पाउं में चोट लग सकती है दिया हुआ धन फस सकता है किसी भी तरह की जल्दबाजी न करे शुभरंग, सफेद, भाग्य प्रतिशत 55 समय हो चला है फूलों में सुन्दर्ता के साथ-साथ अद्भुत सुगंद भी होती है जो किसी का भी मन मुह सकती है लेकिन पूजा उपास्ता में फूल अर्पित करने का क्या महत्व है आखिर भगवान को क्यों अर्पित करते हैं रंग बिरंगे फूल मा लक्ष्मी को प्रिय है कमल का फूल मा दुर्गा को प्रिय है उड़ल का फूल मा सरस्वती को प्रिय है सफेद गुलाब और गेंडे के फूल जोतिश के जानकारों की माने तो हर देवी देवता को कोई ना कोई फूल प्रिय होता है इसलिए पूजा उपासना में फूल अर्पित करने के परंपरा चलिया रही है लेकिन क्या आप जानते हैं कि पूजा में फूल अर्पित करना कितना जरूरी है और रंग बिरंगे फूलों का क्या महत्व है आईए हम आपको बताते हैं इश्वर को फूल चढ़ा कर हम अपनी भावनाई व्यक्त करते हैं खुद भी फूलों का प्रयोग करके हम अपने मन को बहतर करने की कोशिश करते हैं अलग-अलग रंग और सुगंध के फूल अलग-अलग तरह की भावनाई दर्शाते हैं ये फूल मानसिक्भी हो सकते हैं और वास्त्रिक भी इन फूलों को अपने इस्ट देव को अर्पित करना चाहिए उपास्ता में प्रयोग होने वाले फूल इश्वर और इंसान के संबंधों को और भी गहरा कर देते हैं इनकी सुगंध और सुंदर्था आसपास के वातावरण को पवित्र और सकारात्मक कर देती हैं और ऐसे पवित्र वातावरण में ही तो होता हैं इश्वर का वास्त यही भावना फूलों को विशेश महत्वपूर बनाती है इस संसार का नियम ही अनोखा है जो आया है उसे जाना भी पढ़ता है तो अब मुझे आग्या दीजिए कल फेराऊंगा तब तक के लिए